विदेशी मुद्रा भंडार में हुआ क्या बदलाव? एक फरवरी से टाटा के वाहन होने वाले हैं कितने महंगे? म्यूचुअल फंड निवेशकों के लिए एक फरवरी से होने जा रहा है क्या बदलाव, जानेंगे आज हम MoneyTime में। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, स्वागत है आपका Money9 पर। आप देख रहे हैं पर्सनल फाइनेंस का prime time show money time. देश का विदेशी मुद्रा भंडार 20 जनवरी को समाप्त सप्ताह के दौरान 1.7 अरब डॉलर बढ़कर 573 अरब डॉलर से ज़्यादा हो गया है। यह लगातार दूसरा सप्ताह है जब विदेशी मुद्रा भंडार में तेजी आई है। पिछले सप्ताह विदेशी मुद्रा भंडार 10 अरब डॉलर बढ़कर 572 अरब डॉलर हो गया था। इसके अलावा देश का गोल्ड रिजर्व भी 82 करोड़ डॉलर बढ़कर 43.7 अरब डॉलर पर पहुंच गया है। एक फरवरी से महंगे हो जाएंगे टाटा के सभी यात्री वाहन। tatamotors ने शुक्रवार को पेट्रोल डीजल इंजन वाले सभी यात्री वाहनों की कीमतों में एक फरवरी से 1.2 फीसद बढ़ोतरी करने का ऐलान किया है। tatamotors ने कहा है कि नियामकीय बदलावों, सख्त मानक उत्सर्जन लागू होने और कुल लागत में बढ़ोतरी होने की वजह से उसे कीमत बढ़ानी पड़ रही है। बेहतर तिमाही नतीजों और कीमत बढ़ने से tatamotors के शेयरों में आज आठ फीसदी से ज़्यादा उछाल आया। शेयर बाजारों में शुरू हो चुका है एक नया दौर। बाजार में सौदों का निपटान अब कारोबार के बाद एक दिन के भीतर ही हो जाएगा। इससे जहां निवेशकों के लिए नकदी की स्थिति बेहतर होगी और पूंजी दक्षता बढ़ेगी, वहीं पूरे उद्योग के लिए जोखिम कम करने में मदद मिलेगी। शुक्रवार से शेयर बाजार में एसएमई शेयर, ईटीएफ, रीट और इनविट, गोल्ड बॉन्ड, सरकारी बॉन्ड और कंपनी बॉन्ड समेत सभी प्रतिभूतियों का निपटान टी प्लस वन सिस्टम के तहत होगा। अब तक घरेलू शेयर बाजार में खरीद बिक्री का निपटान टी प्लस टू सिस्टम के तहत सौदे के बाद दो कामकाजी दिनों में होता था। इक्विटी मार्केट में सभी स्टॉक के लिए T plus one settlement cycle लागू होने से अब म्यूचुअल फंड निवेशकों को भी फायदा होगा। एसेट मैनेजमेंट कंपनियों ने सभी इक्विटी स्कीमों के लिए T plus two redemption payment cycle लागू करने की घोषणा की है। T plus two redemption payment cycle एक फरवरी से लागू होगी। अभी तक म्यूचुअल फंड में T plus three redemption payment cycle लागू है। अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयरों में लगातार दूसरे दिन गिरावट के बाद अरबपति कारोबारी गौतम अडानी की संपत्ति में भारी गिरावट आई है। उनकी संपत्ति 22.7 अरब डॉलर से ज्यादा घटकर 96.5 अरब डॉलर रह गई। इसके साथ ही Forbes real time billionaire list में अडानी तीसरे से सातवें स्थान पर आ गए। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अडानी ग्रुप की सभी 10 कंपनियों के शेयरों में भारी बिकवाली रही। अडानी ग्रीन, अडानी ट्रांसमिशन और अडानी टोटल के शेयरों में सबसे ज्यादा 20% की गिरावट आई है।
जल्द ही गेहूं का आटा होगा पाँच से छह रुपए प्रति किलोग्राम तक सस्ता। सरकार ने 30 लाख टन गेहूं खुले बाजार में बेचने का फैसला लिया है। इससे गेहूं और गेहूं के आटे की कीमतों में आ रही महंगाई को रोकने में मदद मिलेगी। सरकारी आंकड़ों के अनुसार अभी प्रमुख शहरों में गेहूं की औसत कीमत तैंतीस रुपये तैंतालीस पैसे प्रति किलोग्राम है, जबकि आटे की औसत कीमत सैंतीस रुपये पंचानवे पैसे प्रति किलोग्राम के आसपास है। आईटीआई म्यूचुअल फंड ने आईटीआई फ्लेक्सी कैप फंड को लॉन्च किया है। यह एक ओपन एंडेड स्कीम है जो सब्सक्रिप्शन के लिए 27 जनवरी को खुल चुकी है। निवेशक इसमें 10 फरवरी तक निवेश कर सकते हैं। इसमें निवेश की न्यूनतम राशि पाँच हजार रुपये है। आईटीआई फ्लेक्सी कैप फंड को निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स पर बेंचमार्क किया जाएगा। यह फंड उन निवेशकों के लिए बेहतर विकल्प हो सकता है जो लंबी अवधि के निवेश के जरिए अपनी संपत्ति में इजाफा करना चाहते हैं। रिन्यू बाय एक नया कस्टमाइज हेल्थ इंश्योरेंस प्लान लेकर आया है। यह नया हेल्थ प्लान गोल्ड, सिल्वर और वेलनेस तीन वेरिएंट्स में आएगा। हेल्थ प्लान में ग्राहकों को नए युग के हेल्थ इंश्योरेंस बेनिफिट्स मिलेंगे। दो से पाँच लाख रुपए तक के कवर वाले इस प्लान को छोटे शहरों के अनइंश्योर्ड लोगों को लक्षित कर डिजाइन किया गया है। वित्त मंत्रालय बजट में मध्यम वर्ग को राहत देने पर विचार कर रहा है। वेतनभोगी मध्यम वर्ग के लिए आयकर छूट सीमा और मानक कटौती में इजाफा हो सकता है। अभी आयकर छूट की सीमा ढाई लाख रुपए है, जिसे 2014 में तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने मोदी सरकार का पहला बजट पेश करते हुए तय की थी। वहीं दूसरी ओर 2019 से मानक कटौती पचास हजार रुपए बनी हुई है। सरकार इस बार बजट में आयकर की धारा सीसी के तहत कर मुक्त आय की सीमा को बढ़ा सकती है। निवेशकों को लाभ पहुंचाने के लिए पूंजीगत लाभ कर नियमों को भी सरल बनाया जा सकता है। नेटफ्लिक्स ने इस साल मार्च से पासवर्ड शेयरिंग की सुविधा बंद करने का ऐलान किया है। नेटफ्लिक्स के अकाउंट को अब एक से ज़्यादा डिवाइस में यूज़ करने पर यूजर्स को अतिरिक्त शुल्क देना होगा। पासवर्ड शेयरिंग की सुविधा से नेटफ्लिक्स को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इस वजह से कंपनी ने पासवर्ड शेयरिंग की सुविधा को बंद करने का फैसला लिया है। जल्द ही कंपनी रेवेन्यू बढ़ाने के लिए एड सपोर्टेड कंटेंट की शुरुआत भी करेगी। सरकार अपने चालू खाते घाटे को कम करने के लिए गैर जरूरी वस्तुओं पर आयात शुल्क बढ़ाने पर विचार कर रही है। एक फरवरी को पेश होने वाले बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण इसकी घोषणा कर सकती हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक सरकार ने 35 आइटम्स की लिस्ट तैयार की है जिन पर कस्टम ड्यूटी बढ़ाने का ऐलान बजट में हो सकता है। इनमें private jet, helicopter, electronics items और ज्वेलरी आदि शामिल हैं। देश में पहली बार बेरोजगार युवाओं को बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गणतंत्र दिवस पर बेरोजगारी भत्ता देने का ऐलान किया है। राज्य के बेरोजगार युवाओं को अगले वित्त वर्ष से हर महीने बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। भत्ते की राशि कितनी होगी इसका खुलासा भी नहीं किया गया है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में कुटीर उद्योग आधारित ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने, रोजगार और लोगों की आय बढ़ाने के लिए ग्रामीण उद्योग नीति भी बनाई जाएगी।
मारुति सुजुकी की कारों की मांग और बुकिंग बहुत ज़्यादा है। इस वजह से कंपनी के लंबित ऑर्डर की संख्या जनवरी में बढ़कर चार लाख से भी ज़्यादा हो गई है। इस वजह से वाहन की डिलीवरी के लिए ग्राहकों को और ज़्यादा इंतजार करना पड़ सकता है। कंपनी के नए मॉडल लॉन्च करने की वजह से बुकिंग में लगातार इजाफा हो रहा है। उम्मीद है आपको MoneyTime का आज का एपिसोड पसंद आया होगा। आपको हमारा आज का शो कैसा लगा बताने के लिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर शेयर करें। आपके सुझाव हमें शो को और बेहतर बनाने में मदद करेंगे। अपने काम की खबरों को देखने के लिए Money9 के मोबाइल ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें। नई खबरों के साथ अब होगी आपसे सोमवार को मुलाकात। तब तक आप देखते रहिए Money9 के अन्य प्रोग्राम। नमस्कार, गुड नाइट।